नमस्कार दोस्तों, Gardening Pleasures चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सर्दियों का खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट गुलदाउदी, जिसमें अब कलियाँ बनने का प्रोसेस चालू हो गया है, लेकिन इसमें कलियाँ आने के साथ साथ एक ये प्रॉब्लम भी आ रही है कि इसमें इस तरह के देखिए ये काले काले छोटे से ब्लैक कलर के कीड़े हो रहे हैं। ये ब्लैक एफिड्स जिन्हें माहू भी बोलते हैं, इस समय ये काफ़ी प्लांट्स में फैल रहे हैं। भिंडी, तोरई और ख़ासकर ऐसे पौधे जिनकी पत्तियाँ घनी होती हैं, उसमें बहुत ज़्यादा ये तेज़ी से फैल जाते हैं। जहाँ भी आपको ये कीड़े दिख रहे हैं, तुरंत ही आप इस पर केमिकल दवा का प्रयोग करें, वरना इसके पास रखे हुए प्लांट भी ख़राब हो सकते हैं। ये देखिए, मैंने हल्दी और बेकिंग सोडा का छिड़काव किया था, पर उससे कोई भी असर नहीं हुआ इसके ऊपर। वैसे मार्केट में अलग अलग insect के लिए अलग अलग तरीके के कीटनाशक आते हैं, लेकिन शुरुआती दौर में आप कोई भी कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। अब ये देखिए, क्लोरोपायरीफाइस ट्वेंटी परसेंट ई जो कि स्पेशल दीमक के लिए बनाया गया है, लेकिन कई सारे कीड़ों पर ये कंट्रोल कर लेता है। इसी तरह ये ओबेरॉन, लाल मकड़ी, सफ़ेद मकड़ी, वाइट फ्लाई स्पेशल इन्हीं कीड़ों के लिए बनाया गया है। लेकिन कई बार मैंने इसे माहू पर भी प्रयोग करके देखा है, अच्छा रिजल्ट मिला है। तो आज मैं इसी का छिड़काव करूँगी। बस आपको इसको सही समय पर और सही मात्रा में प्रयोग करना है। तो चलिए दिखाती हूँ इसे कैसे प्रयोग करना है। ये मैंने एक लीटर पानी लिया है और इसमें दो एम एल के करीब इसे दवा डालेंगे। लगभग आठ दस ड्रॉप इसके डाल देंगे। ये बहुत गाढ़ा होता है। तो जब भी आप कोई केमिकल दवा पहली बार यूज करें तो उसका पैच टेस्ट ज़रूर कर लें। पैच टेस्ट होता है कि दवा डालने से कुछ घंटे पहले प्लांट की थोड़ी सी पत्तियों पर इसका स्प्रे करके देखें। अगर कोई साइड इफेक्ट नहीं हो रहा है तो आप आराम से पूरे प्लांट पर इसका स्प्रे कर सकते हैं। वैसे अगर आप इसकी डोज सही मात्रा में लेंगे तो ये समस्या नहीं आएगी, वरना कभी-कभी क्या होता है कि डोज ज़्यादा हो जाती है और पत्तियाँ झुलसने लगती हैं। केमिकल दवा यूज करते समय इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें कि डोज इसकी बिल्कुल सही मात्रा में होनी चाहिए। घर में अगर पेट हैं और बच्चे हैं तो उनकी पहुंच से इन दवाओं को बचा के रखें। जहां पर बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं वो ब्रांच आप काट सकते हैं। प्लांट के अंदर तक बहुत अच्छे से नहलाते हुए इसका स्प्रे करना है और जहां पर insect ज़्यादा दिख रहे हैं वहां पर इस तरह से प्रेशर देते हुए अच्छे से धुल दें। इसके बाद अगले दिन चेक करें, अगर अभी भी कुछ insect दिख रहे हैं तो दोबारा से फिर इसका स्प्रे कर दें। अब दिखाती हूँ एक दिन बाद इस दवा का क्या इफेक्ट हुआ है। ये देखिए, ये ब्रांच जो पूरी तरह से काले कीड़ों से घिरी हुई थी, अब इस पर सिर्फ एक दो कीड़े ही दिख रहे हैं। तो हम दोबारा से इसी स्प्रे को फिर से कर देते हैं। इस तरह लगातार दो तीन बार यूज करने से सारे कीड़े ख़त्म हो जाएंगे, वरना ये रस चूसने वाले कीड़े अगर प्लांट पर बने रहेंगे तो ना तो कलियां ज़्यादा आएंगी और ना ही फूल खिलेंगे।
तो ना तो कलियाँ ज़्यादा आएँगी और जो फूल खिलेंगे वो जल्दी ख़राब भी हो जाएँगे। अगर प्लांट स्वस्थ रहेगा तो गुलदाउदी के फूल प्लांट पर 15-20 दिन तक बने रहते हैं। साथ ही इसके पास में जो प्लांट रखे हुए हैं उनमें अगर ये कीड़े नहीं हैं तब भी आप एक बार इसका छिड़काव कर दें, जैसे गेंदा वगैरह में ये बहुत जल्दी आ जाते हैं। क्योंकि अगर हम खाद वगैरह सब सही टाइम पर दे रहे हैं, लेकिन अगर कीड़े आ जाते हैं तो हमारी सारी मेहनत बेकार हो जाती है। तो ये आप चेक करते रहें, शुरुआत में ही अगर आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे तो प्लांट ख़राब नहीं हो पाएंगे। कई सारी ऐसी छोटी-छोटी बातें होती हैं जो गार्डनिंग के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। गार्डन में काम करते समय मुझे जो भी याद आता है मैं शॉर्ट वीडियोस में आपको शेयर करती रहती हूँ। कभी चैनल पर आके आप शॉर्ट वीडियोस को देखेंगे तो ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिल जाएंगे। इस समय नवंबर लास्ट चल रहा है और विंटर फ्लावर घर में उगाने या कटिंग से लगाने का टाइम निकल चुका है। तो अब हमें विंटर फ्लावर्स के लिए एक ही ऑप्शन बचता है, नर्सरी से प्लांट लाने का। तो वो कौन-कौन से प्लांट अभी आप ला सकते हैं, जल्दी ही मैं इसका भी वीडियो डालूंगी। अगले वीडियो में आपको कौन से प्लांट की जानकारी चाहिए आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.